Hello and welcome to our channel guys. तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाली है बिकॉज़ आज हम करेंगे Macaw Parrot की बहुत ही बढ़िया painting. तो पहले हम मास्किंग टेप अप्लाई कर लेंगे अपने कैनवस के ऊपर और ये देखिए इस तरह की आपको painting जो की है एक स्केच ड्रॉ करना है Macaw पेंट पैरट का। तो गाइस आप सभी का स्वागत है यूट्यूब फैमिली राधे कृष्णा में। Welcome to our channel guys. ये एक फैमिली के जैसे चैनल है, इस चैनल का हिस्सा बनना चाहते हो, इस फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को और वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा। इस चैनल में बात करता हूँ Beginners की कि बिगनर अपनी आर्ट स्किल कैसे इम्प्रूव कर सके। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने रेड और येलो कलर को मिक्स कर कर इसका जो हेड है उसके ऊपर पेंट कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही इजी painting है, बिगनर इसे बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। मैंने बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से ये बताया है इस painting में कि किस तरह बिगनर जो कि हैं इस painting को बना सकें। ठीक है, तो इस चैनल पे आपको बहुत सारी बिगनर के रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी। आप प्लीज़ विज़िट करिएगा चैनल को और बहुत सारे अनबॉक्सिंग्स एंड रिव्यू भी मिल जाएंगे इस चैनल पर। बहुत ही आपको मज़ा आएगा, तो बन जाइए इस आर्ट फैमिली का हिस्सा। तो इसलिए सब्सक्राइब बटन दबाइएगा, वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, नहीं अच्छी लगे डिसलाइक करिएगा, पर कुछ तो करना। अब मैंने यहाँ पर रेड, येलो और वाइट इन तीन शेड्स को मिक्स कर कर यहाँ पर लगा लिया है। आप देख सकते हैं उसके अंदर वाली साइड पर जहाँ पर इसकी आईज़ है उस वो वाली साइड पर वाइट कलर, सिर्फ वाइट कलर से इसको ब्लेंड करना शुरू किया है और ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट देगी। यहाँ पर जो मैंने पेंट ब्रश यूज़ किया है ये बहुत ही अच्छे पेंट ब्रशेज़ हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी वहाँ पर मैं वही वाला जो बाहर हमने यूज़ किया है रेड और येलो का शेड, वही मैं अंदर अब इनके जो स्किन की जो जिसके कहते हैं ना वो रिफ्लेक्शन सी है, ठीक है, जो उसके पार्ट्स हैं उन्हें हल्का हल्का सा अंदर की तरफ ब्लेंड कर रहा हूँ। अब इसकी जो चोंच है वहाँ पर आएंगे हम, वहाँ पर मैंने येलो वाइट कलर में ब्लेंड करना ये देखिए इस तरह शुरू किया है। ये बहुत ही इजी स्टेप है, बहुत ही इजी painting है, बहुत ही आपको मज़ा आएगा बनाकर। ठीक है, और आप इस तरह की पेंटिंग्स जो कि है फ्रेम करवा के अपने घर भी लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती हैं। और आजकल तो वैसे ही फ्लावर्स और बर्ड्स की painting का मतलब जिसका लो ना, जैसे बहुत ही ज़्यादा इन चीज़ों का रिवाज है, जैसे कि बहुत ही प्यारी लगती हैं एक्चुअली ये पेंटिंग्स। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर से ब्लेंड किया है और इसके ऊपर हल्का सा ब्लैक की जैसे क्रैक से बना दिए हैं इसकी चोंच के ऊपर। ये देखिए प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को, वीडियो अच्छी लगे तो, क्योंकि आने वाली वीडियोस जो कि हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाली हैं। अगली वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाली है, इसलिए उसको देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, उसके साथ ही बेल नोटिफिकेशन के बटन को दबाइए कि मेरी लेटेस्ट अपलोड्स आपको मिलती रहें। और ये देखिए इस तरह इसके ये बना लेना है। बहुत ही ज़्यादा इजी painting है। यहाँ पर मैंने आर्ट पवेलियन का जो एट नंबर का फ्लैट ब्रश ले लिया है, वाइट और येलो कलर को इस तरह ब्लेंड किया। अब इसमें रेड और वाइट कलर को ब्लेंड किया है, नीचे ग्रीन कलर लगा लिया है और उसमें येलो कलर ब्लेंड कर लिया है। ये देखिए लाइट सा बैकग्राउंड बनाना है, ज़्यादा डार्क नहीं बनाना। अब हम चलते हैं इसकी जो ये है फैदर्स की तरफ। ये देखिए रेड कलर में वाइट और येलो कलर को ब्लेंड करते बीच में ब्लैक कलर की लाइन खींच लेनी है। ये देखिए मैं आपको क्लोजअप शॉट्स एक दो दे दूंगा कि आप किस तरह बनाएं। ये देखिए ये येलो विंग्स भी बीच में देने हैं, तो इसके लिए ये देखिए येलो कलर इस तरह सिंपली अप्लाई कर लेना है। उसमें इस तरह रेड कलर की एक लाइन खींच लेनी है, इसको ब्लेंड कर लेना है बहुत ही ईज़िली। और यहाँ पर साइड पे ब्लैक कलर देना है एज ए रिफ्लेक्शन, जैसे एक फैदर के ऊपर दूसरा फैदर आया है, नीचे रिफ्लेक्शन आ जाएंगी। तो ये देखिए यहाँ पर अब रेड में इस तरह करना है, ब्लैक शेड अप्लाई कर कर साथ में ब्लैक। तो ये देखिए इस तरह ब्लेंड कर लेना है, साइड में रेड शेड दे देनी है। देखिए ये देखिए ये बन गया विंग, कितना प्यारा बना है, इजी इतना है। अब रेड भी बीच में देने हैं, रेड के लिए क्या करना है, रेड और येलो को कर लेना है। तो मैं फटाफट से ये विंग्स जो है इसके फैदर्स क्रिएट कर लूँगा और फिर मिलता हूँ आपसे। ये देखिए इस तरह इनको मैं फटाफट विंग्स क्रिएट, इसके जो फैदर्स हैं सॉरी क्रिएट कर लेता हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा इजी painting है, बहुत ही ज़्यादा इजी painting है, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा इस painting को बनाने में और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इसकी लुक जो है पैरेट की बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है। अब बीच में रेड येलो आप मिक्स बनाएंगे फैदर्स, जिसके कारण बहुत ही प्यारी लगती है। देखो मैंने विंग्स अब इसके जो फैदर्स है टोटली क्रिएट कर लिए हैं। अब ऊपर वाला हिस्सा जो कि है इसका, यहाँ मैं इस रेड कलर के जो है एरिया ये बना लूँगा, बिकॉज़ ये जो पैरेट की नेक है ये टर्न हुई हुई है ऑपोजिट साइड पर, तो इस तरह लग रहा है अलग अलग इसके फैदर्स लग रहे हैं। हमने बिल्कुल मिक्स कर कर नहीं इसलिए बनाए। तो ये देखिए इस तरह बना लेना है हमने। अब नीचे हम येलो कलर, ये है lemon yellow colour, light shade background में यूज़ करने मैंने बताया था, तो वो यहाँ पर राउंड ब्रश से मैंने लेमन येलो कलर यूज़ कर लिया है। और बिल्कुल गीला ब्रश रेड में लगाकर इस तरह ड्रॉप्स जो हैं कि नीचे कर लेनी है, मतलब फैला लेनी है। देखिए इस तरह ये एक वाटरी सा इफेक्ट आ जाएगा नीचे, बस यही हमने देना है, हल्का सा इफेक्ट देना है, ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो लुक ख़राब हो जाएगी। सेम इसी तरह यहाँ पर कर लेंगे।
ये देखिए, अब हम इसका जो कि है आइज़ क्रिएट करते हैं। आइज़ में मैंने ग्रीन और येलो कलर लगा लिया है। कोम, ये देखिए, यहाँ कोम ब्रश यूज़ किया है। ये देखिए, कोम ब्रश से हम रेड कलर के साथ क्रिम्सन लेक यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह इसके जो कि है बना लेंगे कोम ब्रश से। अगर आप ज़्यादा डिटेलिंग देना चाहते हैं फ्लैट ब्रश से बना लिए, कोम ब्रश नहीं है तब देन भी आप फ्लैट ब्रश से बना लिए। तो ये देखिए painting रेडी है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया painting बनी है। तो thank you so much for watching. मिलते हैं गाइज नई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय और गॉड ब्लेस यू. और ऐसी पेंटिंग्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।